Hey guys welcome welcome back to my channel Easy Life with Varsha. तो काफ़ी टाइम से मुझे कमेंट आ रहे थे कि मैम फेस पे बहुत ज़्यादा बाल आ रहे हैं, उसको रिमूव करने के लिए कुछ बताइए। फेस पे बालों को कैसे रिमूव करें या एक टाइम पहले मैंने काफ़ी टाइम पहले एक क्रीम का रिव्यू दिया था, गोरी क्रीम। तो बहुत लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि उस क्रीम को यूज़ करने के बाद उनके फेस पे बाल आ रहे हैं या फेस काला हो रहा है। तो फेस पे बालों को हटाने के लिए आज मैं एक होम रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो उम्मीद है कि आप सबको पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार फिर से बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हाँ ये जो रेमेडी है ये आपके किचन में इजीली मिल जाएगी। सारी चीज़ें घर की ही हैं, आटा, बेसन जो भी है वो सब आपके किचन में अवेलेबल है। आराम से वीडियो पूरा देखिए और बहुत अच्छे से facial hair रिमूव हो जाते हैं, क्योंकि जब फेस पे हेयर होते हैं, खासकर जब अपर लिप्स पे, तो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। सो, और एक और चीज़ होती है कि हार्मोनल चेंजेस की वजह से एज बढ़ने के बाद भी आपके फेस पे हेयर्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। वो भी एक रीज़न होता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोई क्रीम आपने यूज़ किया उसकी वजह से आपको हेयर्स आ रहे हैं। तो हार्मोनल हार्मोनल चेंजेस की वजह से भी आपके फेस पे बाल स्टार्ट हो जाते हैं आना एक एज के बाद, क्योंकि बाल तो हम सबके फेस पे होते हैं, बट धीरे धीरे क्या होता है कि एज बढ़ने के साथ साथ वो बालों में ग्रोथ होती है, या हम कहें कि जो थिन होते हैं वो थिक हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपके फेस पे बाल ज़्यादा दिखने लगते हैं। तो उनकी केयर करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना देरी किए। Let's get started. तो ये देखिए, मेरे पास यहाँ पे एक बाउल है। बाउल में मैंने लिया है आटा। आटा आप देख रहे, आपको पता होगा कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो हम आटे की लोई बनाकर बालों को, मतलब आटे की लोई बनाकर उसको बच्चे के बॉडी पे घिसते हैं, जिससे कि बच्चे के बाल रिमूव होते हैं। तो आटा हमेशा से यूज़ होते आया है बालों के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच आटा लिया है और इसमें ही हम ऐड करेंगे एक चम्मच बेसन। इन दोनों को हमें मिक्स करना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे, इसी में हम ऐड करेंगे नींबू का रस थोड़ा सा। आप चाहें तो कच्चा दूध ले सकते हैं, लेकिन जब अगर कच्चा दूध यूज़ करेंगे तो आपको नींबू का रस नहीं यूज़ करना है। मैं यहाँ पे रोज़ वाटर यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने नींबू का रस लिया है। रोज़ वाटर आपको उतना यूज़ करना है जितने की में कि इसका पेस्ट। एक बार फिर से आप जान लीजिए कि आपको इसमें रोज़ वाटर ऐड करना है। अगर आप रोज़ वाटर नहीं ऐड करना चाहते तो आप कच्चा दूध ले सकते हैं, लेकिन कच्चा दूध लेंगे तो आपको नींबू नहीं ऐड करना है और रोज़ वाटर लेंगे तो आप नींबू ऐड कर सकते हैं। और इसको रोज़ वाटर की कोई क्वांटिटी नहीं है, जितने में आपका पेस्ट अच्छे से रेडी हो जाए उतने क्वांटिटी आपको रोज़ वाटर की लेनी है या दूध की। तो बस सिंपली ये मिक्स हो चुका है। अगर आप चाहें तो इसमें हल्दी भी ऐड कर सकते हैं, नींबू के रस की जगह टमाटर का रस भी ऐड कर सकते हैं।
और इसको आपको सिंपल आपके फेस पे अप्लाई कर लेना है। थोड़ा सा थिक ही लेयर लगाइएगा, बहुत पतला नहीं, थोड़ा थिक। इस एरिया पे हेयर्स ज़्यादा आ जाते हैं। अगर आपने थ्रेड वगैरह यूज़ किया है तो उसकी वजह से भी आते हैं। मैं आपको बोलूँगी कि जिन लोगों को हेयर रिमूव करने के लिए थ्रेड का यूज़ करते हैं, जैसे कि अपर लिप्स पे या फिर आईब्रोज़ के लिए थ्रेड यूज़ करते हैं तो ठीक है, लेकिन अपर लिप्स के लिए अगर थ्रेड यूज़ करते हैं तो ना कीजिए, स्किप कीजिए। आप वैक्स से अपर लिप्स रिमूव कराइए, उससे क्या होगा कि हेयर ग्रोथ में कमी आती है, क्योंकि जब हम वैक्स यूज़ करते हैं तो हेयर ग्रोथ कम होते हैं, लेकिन थ्रेड यूज़ करेंगे तो हेयर ग्रोथ ज़्यादा होती है। जैसे कि हम आईब्रोज़ के लिए थ्रेड यूज़ करते हैं तो ग्रोथ बढ़ने लगती है जब आप थ्रेडिंग कराना स्टार्ट करते हैं। तो इस तरीके से आपको आपके फेस पे लगाना है, जहाँ पे भी हेयर्स हैं, इस एरिया में और इस एरिया में ज़्यादा हेयर्स होते हैं। और इसको लगा के आपको पाँच मिनट तक, दस मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। पूरी तरीके से नहीं सूखने देना है, थोड़ी देर तक लगा के रखना है, हल्का हल्का गीला रहे तभी आपको रिमूव करना है। और रिमूव कैसे करना है वो आपको ध्यान से देखना पड़ेगा, क्योंकि सारी जो हमारी इस रेमेडी का मेन वो है वो रिमूविंग ही है, तभी आपके बाल अच्छे से रिमूव होंगे। इसे आप वीक में दो से तीन बार भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हम वेट कर लेंगे कम से कम पाँच मिनट ताकि ये सूख जाए, आधा तो कम से कम सूख जाए, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का इसमें मॉइस्चर रहना चाहिए। जब आप अपर डायरेक्शन में इस तरीके से हेयर ये निकालेंगे तो इसके साथ साथ हेयर्स भी आपके रिमूव हो जाएंगे। इसे आपको आप हफ्ते में दो से तीन बार भी अप्लाई कर सकते हैं। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके सारे बाल रिमूव हो जाएंगे और अपर लिप्स पे अगर हैं तो वो भी रिमूव हो जाएंगे। और अगर आपको खाली अपर लिप्स पे लगाना है तो आप अपर लिप्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अपर लिप्स पे आपको थोड़ा ज़्यादा सुखा लेना है, उसके बाद आपको रिमूव करना है, तो एक ही बार में सारे बाल रिमूव हो जाएंगे। बस इसके बाद आपको आपके फेस को क्लीन कर लेना है। सो, ये थी मेरी होम रेमेडी। I hope कि आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।